हज जी दोस्तों तो कैसे हो आप सभी तो प्यारे बच्चों जैसा कि आपका डेट सिज रिलीज होने के बाद आपके दिमाग में दो सब्जेट का डेट एक मैस और दूसरा साइंस जो की सेकेंड मार्च को सेड्डिूल किया गया है लाज 10 वाले बच्चों के लिए ये आपका दिमाग में जरूर घूम रहा होगा क्योंकि बच्चे को जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आता है वो आता है मैस में या पिर साइंस में प्रॉब्लम इन दसेंस की बच्चे को दर लगता है दो ही subject से mainly जो की है math and science exceptional exist everywhere ओके तो धियान रखिए का exceptional बच्चों के मैं बात नहीं कर रहा हूँ math and science में usually बच्चे को problem आता है इसलिए जो science का exam है वो second march को schedule किया गया है और इस video में मैं आपकी साथ 25 essay question में आपको देने जा रहा हूँ एक ऐसा paper में आपको provide करने जा रहा हूँ जो समझ लीजिए कि यहां से last 10 साल में CBSC में भर भर कर question पूछे जा रहे हैं बार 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 यही question repeat हो रहे हैं और यही question इसमें से काफी सारा question इस बार भी आपको अपने exam में देखने को मिलने वाला है यानि कि यह 25 question आपको अच्छे से कर लेना और यकीन मानिये आपका काफी अच्छा खासा marks fix हो जाएगा क्योंकि direct question यहां से आने वाला है वीडियो काफी important है last तक जरूर देखीएगा और आपके लिए हमने इतना effort डाला है खुछ से question को prepare किया है last 10 years के paper को देखते वे यह जो most most repeated common question है वो मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ दियान रखिएगा प्यारे बच्चों एक बर मैं discuss कर लेता हूँ देखी सारा मैं discuss नहीं करूंगा कुछ कुछ मैं आपके साथ discuss कर लेता हूँ ओके तो यहां पर लेकि जो fourth वाला question है कि आपको बनाना है longitudinal section of flower का label diagram यहां से question लगबख हर साल आता है दो तरीके से question आता है एक तो आपको यह figure बनाने दे दिया जाएगा diagram बनाने दूसरा क्या होगा कि आपको यह वाला already longitudinal section of flowers का जो आपका diagram है वो बना की दिया जाएगा और आपको बोला जाएगा कि दो तीन पार्ट को ऐसे कर दिया जाएगा कि यह A है यह B है और बताओ इस तो आपको यहाँ पर जो next इस type का question काफी बार पुछा जाता है जो आपका पहला chapter है chemical reaction and equation वहाँ से क्योंकि देखिए आपका competency based question काफी आने वाला है न तो उस हिसाब से भी दिमाग में रखकर यह चीज़ को बनाया गया है यहाँ पर देखिए like आपको बोला जा रहा है कि late nitrate को आपने mix किया mix किया किसके साथ potassium iodide के साथ तो आपको बोला जा रहा है कि chemical equation लिखिए जो chemical equation होगा वो आपका balanced होना चाहिए फिर बोला जा रहा है कि जो precipitate form होगा वो उसका color क्या होगा और यह आपका double displacement reaction है या फिर नहीं है वो आपको बताना है तीन question तीन marks का इस type का question काफी भर भर कर पूछा जाता है ओके next प्यारे बच्चों दिमाग में रखिएगा यह नहीं यह वापस से page repeat हो रहा है मापी चाहूंगा next देखे यहाँ पर इस type का question भी काफी भर आया है कि आपको बोला जाएगा कि जो pH है वो less than 7 है तो आपको यहा काफी भर आता है कि बताइए कौन सा hormone secret होता है और वरीज के थुरू, pituitory gland के थुरू, adrenal gland के थुरू और उसका function भी आपको एक एक बताना है इस type का question biology में काफी जादा पूछा जा चुका है ओके next प्यारे बच्चों जो आपका पावर ओपर लेंस से उससे काफी question पूछा गया लाइक दिखें इस type का question भी काफी बराया हुआ है यह आपके NCRT में भी इस type का question दिया हुआ है क्या बोला जा रहा है प्यारे बच्चों कि एक student है want to project the image of a candle flame on a screen 60 cm in front of a mirror by keeping a flame at the distance of 15 cm from its pole ध्यान रखीगा इस type में आपका पूछा जा रहा है कि कौन सा mirror आपको यूच क वाले chapter से भी पूछा जाता है human eye वाले chapter से भी पूछा जाता है तो आपको अच्छे से prepare करना है okay power of a lens वगेरा से तो काफी पूछा जाता है and यह question जो आपका 2018 में भी आया है 2020 में भी आया है and 2021 में भी आया है जो कि आपका NCRT में भी question दिया हुआ है आपको बोला जा रहा है कि आपके पास तीन register से और हर एक register आपका 66 ohm का है तो यह तीनों register को आप लोग कैसा combination में लगाएगा so that जो आपका resultant हो 9 ohm का हो जाए पहला case में और दूसरा case में इसका resultant है वो 4 ohm का हो जाए यारी series in parallel में आपको सोचना है कि तीन register है 6 ohm का कैसे आप लोग कीजिएगा so that जो net resistance से वो आपका 9 ohm में हो जाए तो प्यारे बच्चों यह मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं लाइक देखिए आप क्या कीजिए दो register को पहले अगर आप series में लीजेगा तो series में लीजेगा तो आपको क्या हो जाएगा 6 plus 6 यानि कि 12 ohm हो जाएगा yes और अगर अगर यह हो जाएगा तो यह आपका क्या हो जाएगा पैयmore बच्चों इसको er Acела तो आपा क्या हो जाएगा यह आपको शिरीज में है यानि कि प्यारे बच्चों यह आपका हो जाएगा यहाँ पर चाहे तो बैटरी लगा देजी ऐसे करके तो यह आपका क्या हो जाएगा प्यारे बच्चो दूसरा वाला पार्ट का एंसर हो जाएगा इसी तरह आपको खुजना है कि फर्स वाला पार्ट का एंसर क्या होगा तो दिमाग में रखिएगा य जो कि मेरा यहां से 3 आ गया, 3 आ गया, अब यह दोनों का जो parallel का जो resultant आएगा, उसको में लगा दूँगा, जो next वाला register है, तीसरा register उसके series में लगा दूँगा, तो 3 plus 6, 9 क्या हो जाएगा, प्यारे बच्चों, यह आपका हो जाएगा, 9 हो जाएगा, यानि यह वाला answer भी म यहां से resistance आपका voltage and current पर depend करेगा, जो कि answer नहीं होता है, formula क्या होता है resistance का, जिसमें depend करेगा, rho L by A, यहां पर क्या होता है, यहां पर जो resistance आपका length पर depend करेगा, area पर depend करेगा, and resistivity यानि की nature of material पर depend करेगा, तो इस type का question काफी पूछा जाता है, आपको next question पूछा जा रहा है क parallel arrangement क्यों use किया जाता, domestic circuit में आपके घर में parallel arrangement of network क्यों यूच किया जाता, क्यों किया जाता है, प्यर पर बच कौछा नहीं parallel का आपको फाइदा बताना है, कि कोई भी अगर आपका सपोच, कि अगर आपका, आपका parallel more connect नहीं होगा, तो उस case में resposta क्या होगा, कि अगर आपका कोई भी एक बल्ब फ्यूज हो गया तो सारा बल्ब आपका off ही रहेगा और नहीं होगा और बड़ पैरलल ने फाइदा क्या होगा कि एक बल्ब भी अगर आपका फ्यूज हुआ अगर आपकी घर में दूसरा बल्ब यह तो वो रेगुलरली गलो करता रहेगा क्योंकि उसका अलग स्विश होगा तो यह आपका फाइदा है पारलल का तो इस टाइप का कोशन काफी पुछा जाता है अब मैं आगे डिसकस करूँ उससे पहले एक अच्छा सैंपल पेपर बुक आपको सजिश कर देता हूँ नेक्स देखिए प्यारे बच्चों मैं कुछ लॉंग कोशन की मैं बास करूँ तो देखिए ये भी कोशन का आप पुछा जाता है कि मेटल को आप मेटल सोब लोवर और मिडिल रेक्टिविटी से रीज को कैसे आप एक्स्टाइट करेंगे एक्जांपल के साथ आपको बताना है आपके NCRT में गिवन है मेटल्स गूड कंड़क्टर ओफ हीट क्यू होता है इसमें भी आपको दो रीजन बताना है नेक्स क्लीनिंग एक्सन ओफ सोब भी काफी बर पुछा जाता है देखी वापस से आपका के स्टडी टाइप कोशन आगिया है कि भाई एक कार्बन कंपाउंड पी है जिसको हम हीट कर रहे है एक्सेस H2SO4 के साथ पिर आपका अनदर कार्बन कंपाउंड बन रहा है तो यह सब टाइप का कोशन ना काफी पूछा जाता है यूतेरास एन ओविडक्ट का kuंचन क्या होता है यह सब आपसे काफी पूछा जाता है और नेक्स प्यारबच्चो आपको पूछा जा रहा है यहाँ पर रिप्रोड़क्शन से काफी कोशन आता है आपका दिन आपका homologus series से analogus series से fossil fuel क्या होता है mandals का जो experiment होता है वहाँ से question आता है वो सारा चीज मैंने आपका provide किया है आपके लिए ताक कि आप अच्छी से कर सके competency based question आ रहा है इसलिए इस टाइप का question इस बर काफी weightage दिया जाएगा कि आपका explain करना है यह सब आपसे काफी पुछा जाता है myopia के बारे में hypermetropia के बारे में और stress myopia के बारे में आपको अच्छी से कर लेना है क्योंकि यहां से question आना ही आना है प्यारे बच्चों आपको पता होगा कि generator होता है आपके पास motor होता है तो उस type से भी question आता है solen white काफी important है जहां से भर भर कर question आता है वो भी मैंने आपके लिए यहां पर डाल जिया इस paper में तो यह अगर paper आप लोग कर लिजेगा प्यारे बच्चों तो यकीन मानिए यहां पर देखिए binary fusion in amoeba हो गया m meter को आप लोग series में ही क्यों लगाते है बोल्ट मेंटर को पैरल में ही क्यों लगाते है यहां से mcq में भी आ सकता है question तो वो सब भी आपको बताना है ओके तो अगर यह देखिए 2018 का भी question है तो प्यारे बच्चों दिमाग में रखिएगा अगर आप यह paper को एक बर अच्छी से go through कर लेते हैं तो यकीन मानी यह आपका काफी सारा question यहां से directly आपके exam में आने वाला है और अगर आपको चाहिए कि sir आप एक वीडियो बना दीजिए इन सभी के solution के उपर detail explanation के साथ या पी sir एक video बना दीजिए यह सारे question का solution को लेके तो मैं उसके उपर भी video बना दूँगा और उसके लिए video को प्यार दिखाए सब्सक्राइब चैनल को कीजिए video को like कीजिए and comment कीजिए कि sir हमें solution भी चाहिए इसका तो definitely मैं solution भी provide कर दूँगा फिलाल यह question का मैंने pdf आपको description box में दे दिया है वहाँ से जाकर आप लोग download कर सकते हैं तो फिलाल में video को समाप्त करता हूँ सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों के साथ share कीजिए जय हिंद जय भारत